इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते हैं। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर के से सलाह ज़रूर लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं, आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उससे हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी।
दस से ज़्यादा बीमारियों को ठीक करने की एक दवा, डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किए जाने वाला मेडिसिन। यदि किसी को किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उस कंडीशन में हम इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त प्रियेश कुमार निषाद आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Priyesh medicine knowledge tips में। दवाइयों तथा हेल्थ संबंधित जानकारी पाने के लिए आप हमारे YouTube channel Priyesh medicine knowledge tips को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं clavum six twenty five M G tablet के बारे में। जानेंगे संपूर्ण में इसकी बेनिफिट, यूज, लेने का सही तरीका और किन दस बीमारियों में हम इस टैबलेट को लेते हैं, सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। तो अगर इस वीडियो पे आप पहली बार आए हैं तो वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब, ताकि मैं जब भी मेडिसिन से रिलेटेड कोई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा पहुँच सके। तो चलिए वीडियो देर न करते हुए शुरू करते हैं। आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं clavum six twenty five M G tablet, ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट है जिसका इस्तेमाल हम किसी भी प्रकार की बैक्टीरियल इन्फेक्शन में करते हैं।
अगर हम बात करें कलेवन 625 एमजी टेबलेट की पैकेजिंग की तो उसकी पैकेजिंग कुछ इस प्रकार आती है जो सनसेट ग्रीन कलर में आता है और ये बहुत ही सुंदर स्ट्रिप इसका होता है। अब बात करें इसकी एमआरपी की तो इसकी एमआरपी एक स्ट्रिप की एमआरपी लगभग दो सौ चार रुपया होता है और ये दस गोलियों की पैकिंग में आता है। आपको ये एक गोली बीस रुपये में किसी भी मेडिकल या केमिस्ट शॉप से मिल जाएगी। ये शेड्यूल एच ड्रग्स होता है जो कि डॉक्टर की पर्ची पर ही प्रिस्क्राइब होता है। अन्यथा इस दवाई का उपयोग करने से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, तभी आप इस दवाई का उपयोग करें। अगर बात करते हैं इसकी मैन्युफैक्चरिंग की तो इसे अल्केम लेबोरेटरी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो कि इंडिया की दवा बनाने की एक नंबर वन कंपनी है। उसी के द्वारा इस clavum 625 एमजी टेबलेट को मैन्युफैक्चर किया जाता है। अगर हम बात करें clavum 625 एमजी टेबलेट की कंपोजिशन की तो clavum 625 एमजी टेबलेट में दो कंपोजिशन होता है।
पहला इसमें होता है एमोक्सिसिलिन 500 सौ तथा दूसरा इसमें होता है पोटेशियम क्लावनेटिक एसिड 125 एमजी। इस तरह से एक clavum 625 एमजी बनकर तैयार होता है। अगर बात करें हम इसके इस्तेमाल की तो इसका इस्तेमाल बैक्टीरियल इन्फेक्शन में हम बहुत ज़्यादा करते हैं और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में डॉक्टर द्वारा बहुत ज़्यादा लिखा जाता है। अब बात करते हैं clavum 625 एमजी टेबलेट का प्रयोग का। <clears throat> तो इसको हम किसी भी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अलावा 10 बीमारियों में करते हैं। तो आइए जानते हैं हम किन 10 बीमारियों में clavum 625 एमजी टेबलेट का प्रयोग करते हैं। तो इसमें जो पहला टैबलेट होता है, पहला होता है वो है रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी आरटीआई, श्वसन तंत्र में इन्फेक्शन, यानी आपके श्वसन तंत्र में किसी भी प्रकार की इन्फेक्शन है, जैसे सांस लेने में दिक्कत, सांस का तेज़ हो जाना या सांस बहुत तेज़ आ रहा है तो उस कंडीशन में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात करें इसके दूसरे इस्तेमाल को तो सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल हम निमोनिया में करते हैं। निमोनिया क्या होता है? निमोनिया में छाती के ऊपर बलगम जम जाता है, जिससे छाती और सीना जो दोनों जाम हो जाता है, हमें सांस लेने में बहुत ज़्यादा कठिनाई होने लगती है। तो हम उस सांस लेने की कठिनाई को दूर करने के लिए छाती के अंदर जमे बलगम को हम निकालने के लिए इस दवा का उपयोग करते हैं। अब बात करते हैं इसके तीसरे बेनिफिट की, तो इसका तीसरा बेनिफिट जो होता है वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन में। बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपको किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो तो उस कंडीशन में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके चौथे इस्तेमाल की, तो यदि आपके शरीर में सीबीसी में जो टीएलसी होता है यानी टोटल ल्यूकोसाइट होता है, उसमें किसी भी प्रकार का अगर इन्फेक्शन हो गया है, मतलब टीएलसी हमारा ग्यारह हज़ार तक नॉर्मल होगा होता है, ग्यारह हज़ार के बाद से अगर आपका टीएलसी बढ़ा हो तो उस टीएलसी को ख़त्म करने के लिए या उस इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए हम इस टैबलेट का उपयोग करते हैं। अब बात करते हैं इसके पाँचवें उपयोग की, तो इसका पांचवा उपयोग होता है टॉन्सिलाइटिस। टॉन्सिलाइटिस का अर्थ होता है कि गले में आपका दर्द होगा, गले में बहुत ज़्यादा सूजन हो जाएगा। हमको किसी भी प्रकार का अगर कोई चीज़ खाते हैं तो उस समय हमको बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। तो सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल इन पांच कंडीशनों में किया जाता है। अब चलिए बात करते हैं इस टैबलेट छठा उपयोग का। तो इसका छठा उपयोग हम यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी आरटीआई में करते हैं। आरटीआई में अगर इन्फेक्शन हो जाता है उसमें इसका हम इस्तेमाल करते हैं। आरटीआई मतलब होता है कि आपके पेशाब मार्ग में जलन होगा, दर्द होगा, तो उस कंडीशन में हम इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके सातवें उपयोग की बात करें तो इसका सातवां उपयोग होता है एयर इन्फेक्शन यानी कान में इन्फेक्शन। यदि आपके कान में किसी भी प्रकार का फोड़ा हो गया है, फुंसी हो गया है, उसके कारण आपके आपके कान में बहुत ज़्यादा दर्द और सूजन बना रहता है तो उस कंडीशन में हम clavum 625 एमजी टेबलेट का उपयोग करते हैं। अगर बात करें इसके आठवें उपयोग का तो इसका आठवां उपयोग होता है दांत में, यानी दांत में हम इसका उपयोग करते हैं। यदि आपके दांत में किसी भी प्रकार की इन्फेक्शन हो गया, जैसे दांत में सूजन हो गया है, दांत में दर्द हो रहा है, दांत में मवाद आ रहा है, तो उस कंडीशन में हम इसको इस्तेमाल करते हैं दांत के दर्द को ठीक करने और सूजन को ठीक करने के लिए।
बात करते हैं इसके नौवें उपयोग की। clavum 625 एमजी का टैबलेट हम किसी भी प्रकार का सिजेरियन ऑपरेशन हुआ है तो उस घाव को सुखाने के लिए हमें इसका इस्तेमाल करते हैं। यदि आपको किसी भी प्रकार का <clears throat> घाव हुआ है, टाका चला है, तो उस कंडीशन में उस घाव को सुखाने के लिए फोड़ा हो गया है।